हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल Gharelu nuskhe asardar upay में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको चेहरे के दाग धब्बों को दूर करके चेहरे को गोरा और ग्लोइंग बनाने का एक आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। इस नुस्खे के इस्तेमाल से आपके चेहरे की रंगत में बहुत ज़्यादा निखार आएगा, आपकी त्वचा के दाग धब्बे दूर होंगे, साथ ही आपकी त्वचा काफ़ी ग्लोइंग हो जाएगी। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को क्लिक कर लेना वीडियोस को नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। इस नुस्खे के लिए सबसे पहले आपको लेना होगा मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी का पाउडर आपकी त्वचा को गोरा बनाता है, साथ ही आपकी त्वचा को टाइट करता है, जिससे आपकी त्वचा की बारीक लाइनें, झुर्रियाँ दूर हो जाते हैं। इसके अलावा ये आपकी त्वचा को अच्छे से क्लीन करता है, जिससे आपकी त्वचा में जमी मैल और गंदगी आसानी से साफ हो जाते हैं। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है। आपको लेना है टमाटर और इसका रस आपको इसमें मिक्स कर लेना है। टमाटर के इस्तेमाल से दाग धब्बे बहुत ही तेज़ी से दूर होने लगते हैं, साथ ही यह त्वचा को गोरा और ग्लोइंग बनाने में काफ़ी हेल्प करता है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है। आपको लेना है नीम की पत्तियों का पाउडर, यह आपकी त्वचा को साफ सुथरा और चमकदार बनाएगा। साथ ही अगर आपकी त्वचा पर दाने, फोड़े, फुंसियाँ या किसी भी तरह के दाग धब्बे हैं, उसे दूर करने में ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। आप नीम की पत्तियों को धूप में सुखा लें, फिर उसे बारीक पीस करके आप पाउडर तैयार करके रख लें। स्किन के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होता है। इससे आपकी त्वचा में पिंपल्स नहीं होंगे। अगर आपकी त्वचा में पिंपल्स हो रहे हैं तो बहुत ही आसानी से दूर हो जाएंगे। साथ ही पिंपल्स के दाग धब्बे भी नीम की पत्तियों की पाउडर से बहुत ही आसानी से दूर हो जाएंगे। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है। आपको लेना है गुलाब जल। इसके बाद आपको इसमें मिक्स कर लेना है लेमन पील पाउडर, यानी कि नींबू के छिलके का पाउडर। इसे भी आप घर पर आसानी से तैयार कर सकते हैं। नींबू के छिलकों को आप धूप में सुखा लें, उसे बारीक पीस लें और स्टोर करके रख लें। नींबू के छिलके का पाउडर त्वचा की रंगत को निखारने में बहुत ही इफेक्टिव होता है। साथ ही यह त्वचा के दाग धब्बे, झाइयों को दूर करने में भी बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होता है। इसकी जगह पर आप नींबू के रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को आपको मिक्स कर लेना है। अगर आपको पेस्ट गाढ़ा लगे तो आप इसमें थोड़ी सी मात्रा में रोज़ वाटर मिक्स करके इसे एक स्मूथ पेस्ट आप तैयार कर लें।
अब इस पेस्ट का इस्तेमाल करें आप अपने चेहरे पर, साथ ही इसे अपने गर्दन पर भी ज़रूर लगाएँ। इसे लगाने के बाद जब ये ड्राई हो जाए तो नॉर्मल पानी से अपने चेहरे को धो लें। हफ्ते में दो से तीन बार इसका इस्तेमाल करें। आपकी त्वचा के दाग धब्बे, झाइयाँ, पिंपल्स और पिंपल्स के निशान या चेहरे पर किसी भी तरह के निशान हो, वो बहुत ही आसानी से दूर हो जाएंगे। साथ ही आपकी त्वचा में बहुत ही अच्छा सा निखार आएगा, आपकी त्वचा गोरी ग्लोइंग हो जाएगी। इसका इस्तेमाल करके देखिए, बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलेगा आपको। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करें। बेल बटन को क्लिक कर लेना वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।